माननिय मुख्य नियाधीस नियाय मूर्ति स्री हसे भोब्रे जी, इसका रिक्रम उपस्थित, माननिय केंदरी मंत्री स्री दविशंकर प्रसाद जी, उच्तम नियाओले के माननिय नियाधीस नियाय मूर्ति स्री मत्री दविशंकर प्रसाद जी, माननिया न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस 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 उचितम न्याधिस उचितम न्याधिस उच माननिये न्यायदीश, न्याय मूर्ति स्री शिवा जी पांडे जी, जारखंड हाई कूट के माननिये मुख्य न्यायदीश, जो यहीं माननिये न्यायदीश थे पहले, न्याय मूर्ति स्री रविर अंजन जी, इस कारिक्टर में पस्तित बिहार सरकार के मान्य मंत्री भवन निर्मान विभाग स्री असुक चोधरी जी बिहार सरकार के मान्य मंत्री विधी विभाग स्री प्रमोथ कुमार जी पटना हाई कोट के मान्य महाधिवक्ता स्री ललित किसोर जी बार कॉंसुल अफ इंडिया के चेयर्मेन स्रीमन मिश्राजी यहां उपस्तित अन्य नियाइक संगट्वनों के सभी नेतागन यहां उपस्तित पटना उचने आले के सभी माननी नियाधिस गन उस्तम नियाले के पूर्व माननी नियाधिस गन पटना उचने आले के पूर्व माननी मुख्य नियाधिस और इस कारिक्रम में भाग ले रहे सभी माननी अधिवक्ता गन विशिस्ट अतित्री गन प्रिंटों में एलेक्ट्रानिक मीडिया के पत्रकार मित्रों चायकार बंदूं कारिक्रम उपस्तित बहनों बंभाईूं मैं सबसे पहले माननी न्याय मूर्ति स्री एसे बोब्डे जी का और अन्य सही माननी न्याधिस गर्ण का और आप सब लोगों का मैं स्वागत करता हूं अब नंदन करता हूं आज के इस कारिक्रम में आप उपस्तित हुएं मुझे तो बहुत खुसी है कि आज पूरे तोर पर जो पट्ना उच्णायले के सताप्दी भवन बनाने का अंदरने हुआ और इस कारिक्रम का सिला न्यास पी चार फरवरी 2014 को हुआ था उस दिन पसंत पंच्वी का दिन था और जब सिला न्यास का कारिक्रम हुआ था उसमें भी मुझे को आने का मौका मिला था और आज जब ये भवन निर्मित हो गया है आज उसका उधगाटन हो गया है उस अबसर पर भी मुझे को सामिल होने का मौका मिला है मुझे बड़ी खुशी हो रही है और पहले तो हम लोगों ने जो सोचा था उस समय जो 2014 में हुआ तो हम लोग तो सोच रहते कि 100 साल पूरा होगा 2016 में तो समय ही बन जाएगा लेकिन कई प्रकार की बातें आती रही दिन भर अगर काम हो तो फिर जुडिशेरी को समस्या थी तो कई तरह की ऐसी बातें और हमारे जितने यहां के मानिये सब देखते रहे इन सब चीजों को और इसके बारे में बहुत सारी चीजों का इसमें सुधार करवाया और उसके चलते जो भी लगा हलां कि अगर यह जो कोरोना का दौर नहीं होता पिछले वर्स तो यह पिछले ही वर्स इसका विधिवत उद्गाटन हो गया होता लेकिन आज ही हुआ है और अभी तो बताया गया है सब लोगों ने यहां के बारे में और इसको पुराने भवन के अनुरूप बनाया गया है विस्तारित भवन को भी और इस काम का इस परियोजना का पूरी लागत हुई है दो सो तीन करोड़ चौरानवे लाग रुप्या और सताबदी भवन के दो खंड जिसमें पांच तल है और सताबदी भवन के दोनों खंड ता नए पुराने भवन कनेक्टिंग ब्रिज से जुड़े हुए है और आप सब लोगों ने इसके पहले भी बता दिया कि इसमें नियाले कक्षों की संख्या 43 मानिये नियाधिसों क पुछ नियाले में बैठकों के लिए 6 कमिटी रूम 90 व्यक्तियों के बैठने के लिए इक कौंफरेंस रूम का दिर्मान किया है मानिये नियाधिसों के लिए एक लाउंज और पुष्टकाले का भी दिर्मान किया गया है और जो नम निर्मिद सताबदी भवन है इसमें 129 गाड़ियों के पार्किंग की विवस्ता की गई अब जो कुछ भी जो भवन का सिला न्यास हो रहा था इसके सताबदी भवन का उसमें की उसमें भी बात आई थी कि साब इसके लिए एड़ोकेट एसोसियेशन के लिए और उन्हों के बैटने के लिए भी जगह होनी चाहिए तो यह उसी समय बात हो गई थी और इसके बाद राज्य सरकार की तरफ से सत्रह में जमीन में उपलब्द करा दिया गया दस करोड़ सत्रह लाक रुपे से एड़ोकेट एसोसियेशन भवन की सुकृति दी गई थी और यह भी खुसी की बात है कि उसका भी निर्मान हो गया और उसका भी कारियारम हो गया जहां तक मुझे ध्यान में है याद है रव पुर्ण नयाले है इस उच्छी नयाले है इसके बारे में सब लोगों ने अपनी बात रखी उसको दोराने की ज़रूत नहीं है लेकिन इनसे कितनी बातों की जानकारी बिल गई और यह कौन नहीं जानता है जब देश के पहले रास्ट पती है स्वतंतरता संग्राम के है थे चंपारन सत्यागरा जो सुरू हुआ था तो उसी समय इन सब लोगों का रिस्ता उनके साथ हुआ था और आजादी की लड़ाई के साथ जो रिस्ता हुआ कितना आगे बढ़े तो यहां के बारे में कुछ भी देखने से पटना हाई कोड के बारे में कितना हम सब कितना सब कुछ देखा जाता है और पहले तो मातर साथ थे अब बढ़ते बढ़ते जज़ों की संख्या बढ़ती गई अब तो उसके बाद जितने कोर्स होते हैं और सब तरह के मामलों का निस्पादन किया जाता है यह अपने आप में बहुत महत्तोपूर्ण है और जो काम यहां पर हुआ है एक बात का हम जिक्र जरूर करना चाहेंगे जब बिहार के लोगों ने हम लोगों को यहां पर काम करने का मौका दिया तो उस समय से ही 2006 में पटना हाई कोट की तरफ से भी मीटिंग की गई और किस तरह से अपरात पनियंत्रन हो और टेजी से ट्रायल हो औ और हमारे जो उच नियाले के मानिय अधीस गंथे जिनके जिब में जो जिला होता था एक एक जिले पर नजर रखते थे कि तेजी से ट्रायल हो और उसके चलते हुआ कि अपरात करने वालों को के बारे में कितने निरने हो और ये तो कोई भी चीज बात सामने आती है ये दे जो यहां बिहार में एक जो वातावरन था अपरात का उसके बहुत हट तक नियंतरन हुआ और इसके लिए हम लगातार बोलते रहें ये सिर्फ सरकार की जिनवारी नहीं है ये जो नियाले ने काम किया उसके चलते जो लोगों को सजा मिलनी सुरू हुई तो बिहार में क्रा भी सजा हो जाए सब कुछ हो जाए लेकिन फिर भी कुछ लोगों की मानसिक्ता तो गड़वर होती है और यह मनुस्य के सभाव में ही होता है ज्यादा तर लोग ठीक सभाव के होते हैं लेकिन कुछ लोग गड़वर सभाव के होते हैं तो तो कुछ करते ही रहते हैं इसलिए क कानुं कब से बना है सजा कितनों की होती है तब भी कुछ नोग अपराद होता ही रहता है लेकिन हम तो यही प्रार्था करेंगे कि कम से कम यह जो ट्रायल का काम है वो तेजी से अगर चलता रहेगा तो हम समझते हैं कि बहुत अपराद पर वो निरंद्रन ले गा यह चीज़ का जो मौलिक काम है वो तो करता ही ए करे गई लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि जब न्याय का प्रस्थ है तो इसके लिए जिम्मेबारी है न्याय पालिका को तो यहां से ही जब कुछ होता है तभी इन सब चीजों पर नियंतरन होता है तो मेरे हिसाब से जो काम हो रहा है हमको लग रहा है कि पूरे तोर पर सब कुछ है और एक बात हम कह देना चाहते हैं भी हमारे मान्य मुखिनादिस महोदे ने भी कहा प्रटना उश्डेले ने हम लोगों के पास जो भी प्रस्ताव आता है हम लोग उसको स्विकार करते हैं आगे भी आपको वचन देते हैं जब तक हम हैं काम करते हैं हम लोग काम कर रहे हैं तब तक हम आपको इतना वादा करते रहें कि और भी जहां जो कुछ भी जरूरत है नियायपालिका के लिए जिस इस्तर पर भी नियायपालिका के लिए जरूरत है और जो भी उसके लिए ज्यादा से ज्यादा नियुक्ति का मामला हो या भवनों के निर्मान का मामला हो जो भी आप लोगों की तरफ से सरकार की बात नहीं है इसलिए सब लोगों को मिल करके ये सब चीजों को जो काम करना है तो आप सब लोगों को मालूम है हिसाब विधाई का तो कानूम बना सकता है जो कारिपालिका यानि सरकार की जो जिम्यवारी है वो अपना काम करती है लेकिन जो सबसे बड़ी भूमिका है, समिधान के मुतावि, उन्याय पालिका के भूमिका, किसी गलत आदमी को कोई तंग नहीं कर सकता है, और गड़बड करने वाला आदमी बच भी नहीं सकता है, इसलिए कोई मामूली चीज थोड़ी है, इससे बड़ा न्याय और क्या हो स आप लोगों ने कहा था 5 सालों में 2035 अधिनस्त कर्मियों के पत्सरजित किये गए हैं और सिभिल जज के 1033 पत्सरजित किये गए हैं आप आगे और जो समझेगा और बिहार की तो भई आबादी बहुत प्रजनंदर भी बहुत तो इसको देखते हुए सीमा तो कभी बढ़ने वाली नहीं है लेकिन आबादी इतनी जादा है और इधर उधर कुछ भी होता है आप और जितना चाहेंगे न्याय पालिका के लिए हम लोग अपनी तरफ से उसके लिए आपका जो भी प्रस्ताव आगा मैं दूसरी बार भी कहता हूँ वचन देता हूँ कि हम लोग एक एक चीज को स्विकार करेंगे ताकि लोगों को न्याय बिले हम यही आपको कह देना चाहते हैं और सब लोगों को जो इतने लोग आए हैं आज जो सतावदी भवन का उदगाटन हो रहा है और कितना सुन्दर भवन बन गया है सब आप लोग इसकी प्रसंसा कर रहे हैं सिर्फ आपको संजेप में हम बता देना चाहते हैं कि जब भी काम करने का मौका मिला है हम लोगोंने हर छित्र में काम किया है चाह सड़क का मामला हो चाह सिक्षा का मामला हो स्वास्त का मामला हो किसी भी चीज में भवन निर्वान का मामला हो सब कुछ हो और मानिय उच्दम नयाल कि मुख्य नयादीस महोद्य यहां पर आये हुए हैं अगर आपको कभी और समय मिलेगा तो हम तो चाहते हैं यहां का कुछ खास चीज आपको हम लोग दिखा देना चाहते हैं कि कभी देख लिजिएगा कि क्या क्या काम यहां पर हम लोग ने करवाया है और पूरे तौर पर आप समझ लिजिए कि यहां पर जो बना है समराट असोक कन्वेंशन केंद्र अब जो समराट असोक कन्वेंशन केंद्र है उसमें क्या है पहले ग्यान भवन बनाया फिर बापू सभागार बनाया और तीसरे घंड में सभेता द्वार आप उसको देखिए कितना सुन्दर है किस तरह की building बनी है और इसमें एफिल टावर में लगे स्टील की मात्रा जितनी उपयोग की गई है वो सबसे ज़्यादा है जो एफिल टावर में जितना लगा है उससे भी ज़्यादा यहाँ पर लगा है तो इस तरह से हम लोग ने अगर ऐसे तरह के कामों की सुरुवात की है तो कभी कुछ नपुछ इन सब चीजों को देखने का है बिहार संग्रहाले बना इस देश का पहला अंतराश्ट्री इस तरह का संग्रहाले हम लोगों ने बनाया है कभी मौका हो तो एक बार जरूर यहां के बिहार संग्रहाले को भी देख लिजे कि किस तरह का ये बनाया गया है और बिहार संग्रहाले में बहुत अच्छे ढंग से हर प्रकार से हम लोगों ने किया है काम तो हर तरह से हम लोग चारो तरब भी करते हैं अब पुलिस मुख्याले जो बना सरदार पठेल भवन अब वो भी देख लिए रिक्टर स्केल 9 तक भी आएगा तब भी जाकर के भुकम पाने पर उसका नियंत्रन वहां पर होगा ताकि अगर बड़े पैमाने पर भी भुकम पाता है तो वहीं से और आपदा प्रबंधन का ही काम हुहां से तो हमने संचेप में इसको विस्तरित बहुत पताने की ज़रुवत नहीं है सब हम सब लोग चाहते हैं कि हमारे मानिये नियाएपूर्ती बोबडे साहब आये हुए हैं उनकी बात हम लोग सुने ये फुसी की बात है और हम सब लोगों के लिए ये बहुत ही प्रसंदता की बात है और हाई कोट और हाई कोट के दिसांदर देश में यहां के नियाएपालिका और विक्सित धंग से और बेतर धंग से काम करती रहेगी इससे बहुत अच्छा होगा और इससे एक विकास होगा तीजी से विकास होगा और कई प्रकार के काम होते हैं उन स बहुत खुसी हो रही है और आप सब लोगों के साथ बैठने में जो मौका मिला है इसके लिए खुसी होती नहीं तो आपके हाथ में जो अधिकार हम लोग तो चाहते हैं वो बिलकुल पूरे तोर पर इसी तरह से चलता रहे ताकि कोई गड़बर करने के बारे में नहीं सोचे और किसी भी सही आदमी को किसी प्रकार से उसके प्रती अन्याय नहीं हो सके तो यही तो न्याय पालिका और यही तो सबसे बड़ी चीज़े न्याय है इसलिए आप सब लोगों का मैं विनंदन करता हूँ राज्य सरकार की तरफ से और आप सब के प्रती मैं आभार व्यक्त करता हूँ कि आप सब इस कारिक्रम में सामील हो करके यहां पर उपस्तित हुए हैं इनी सब्दों के साथ आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए मैं अपनी बात समात करता हूँ थैंक यू सर्व फॉर यूर मोस्ट काई